किसान मित्रों नमस्कार, Ratan Khetiwala यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, किसान बहुत ही ज़्यादा मेहनत के बाद अपनी फसल तैयार करता है और जब फसल कटाई का समय आता है तो उसके मन में एक बात की चिंता रहती है कि भाई हम फसल अपनी काट रहे हैं और अगर बेमौसम बारिश हो गई तो हमें बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। तो दोस्तों, इस वीडियो में एक ऐसा आपको तरीका बताने वाला हूँ जिसको अपनाकर आप आने वाले 10 दिनों में आपके एरिए में बारिश होगी या नहीं होगी और न्यूनतम तापमान कितना रहेगा आने वाले 10 दिनों में, अधिकतम तापमान कितना रहेगा। इसके अलावा हम ये भी जान सकते हैं कि बारिश होगी वो कितनी होगी, अधिक होगी या फिर कम होगी। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना है, अगर पसंद नहीं आती है तो डिसलाइक भी कर सकते हैं और आप चैनल पर नए हैं हमारे तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। दोस्तों चलिए जानते हैं कि वह कौन सा तरीका है जिसको अपनाकर आने वाले 10 दिनों में हमारे एरिया में बेमौसम बारिश होगी या नहीं होगी। इसका तो अगर हमें पता चल जाए कि आने वाले 10 दिनों में हमारे एरिया में बेमौसम बारिश हो सकती है या फिर मौसम खराब हो सकता है तो हम खेत में ज़्यादा मजदूर लगा के भी अपनी फसल को सुरक्षित कर सकते हैं और अपने नुकसान को खेती में कम कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं। और दोस्तों, आप यह सभी जानकारी मोबाइल से ही पता लगा सकते हैं और जैसा मैं आपको बताऊं वैसा आपको करना है और उन्हीं बातों को आपको ध्यान में रखना है और आपको अपने एरिया की सटीक जानकारी मिल जाएगी मौसम की। अब दोस्तों, अपने एरिया का मौसम पता करने के लिए आपको सबसे पहले गूगल खोल देना है, जैसा कि मैंने खोला है, देखिए, ठीक है। और उसमें आपको सर्च करना है, ये देखिए मैंने सर्च किया हुआ है वेदर ऑफ तीस पंचहत्तर ग्यारह। अब आप सोच रहे होंगे कि ये पीछे नंबर कौन सा है। ये दोस्तों नंबर है अपने एरिया का पिन कोड डालना है उसमें आपको। हर एरिया का पिन कोड अलग अलग होता है तो वो आपको डाल देना है। उससे दोस्तों होगा ये कि अपने एरिया की सटीक जानकारी हमें मिल जाएगी। अब देखिए सर्च करते हैं हम और थोड़ा सा देखिए नीचे जाइए और यहाँ पर देखिए आप, ठीक है, यहाँ जो नीचे लिखा हुआ है सी मोर डिटेल, इसमें आपको क्लिक करना है, देखिए, और ये आ गया मौसम। अब टुडे का मौसम इसमें बता रहा है, देखिए थोड़ा मैं आपको देखिए ये टुडे मौसम, टुमारो इसमें लिखा हुआ है और इसके अलावा टेन डे मतलब दस दिन का मौसम। तो हमें जाना है दस दिन के मौसम पता करना है। दस दिन के मौसम में दोस्तों देखिए सबसे पहले आज का मौसम, अधिकतम तापमान रहेगा तैंतीस डिग्री, न्यूनतम तापमान रहेगा उन्नीस डिग्री। और इस तरह से हर दिन देखिए लगभग 25 मार्च तक ये मौसम बता रहा है, ठीक है। अब देखिए इसमें बादल बता रहे हैं, देखिए संडे को बादल होंगे। अब इसमें क्लिक करते हो देखिए हम जानते हैं संडे को बादल होंगे, देखिए, ठीक है। बादल केवल कब होंगे, सुबह सात से लगभग तीन बजे तक, उसके बाद वापस मौसम खुला हो जाएगा। और हवा की रफ्तार कितनी रहेगी, गति ग्यारह किलोमीटर प्रति घंटा, देखिए इसमें लिखा हुआ है ना सबसे ऊपर संडे के नीचे विंड में ये आपको ध्यान रखना है। और इसके अलावा देखिए ह्यूमिडिटी, मौसम में नमी की मात्रा कितनी रहेगी, सब पता हम लगा सकते हैं। सोलह मार्च से पच्चीस मार्च तक मौसम बिल्कुल सही रहने वाला है, मौसम बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। और यह तरीका दोस्तों कारगर तरीका है और मैं इसको अपनाते आ रहा हूँ दो सालों से और अपने खेती में नुकसान से बहुत ज़्यादा, बहुत हद तक मैं बच जाता हूँ। दोस्तों कुछ इस तरह से आप अपने एरिया की मौसम की सटीक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं और वो भी आने वाले दस दिनों की कि मौसम आने वाले दस दिनों में सही रहेगा हमारे एरिया में या फिर ख़राब होगा। और इससे हम अपनी फसल की कटाई को जल्दी निपटा सकते हैं या फिर आने वाले दस दिनों के लिए फसल की कटाई को रोक भी सकते हैं और अपने खेती में होने वाले बहुत से नुकसान से हम बच सकते हैं। दोस्तों वीडियो में दी गई जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट जरूर करें। अगर वीडियो अच्छा लगा तो फिर साथ में वीडियो को लाइक भी करें और भी किसान भाइयों के साथ इस वीडियो को शेयर करें ताकि वो भी इस जानकारी का फ़ायदा उठा सके। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें।